आज मैं अपने यूट्यूब फैमिली के लिए बहुत ही ज़बरदस्त और जल्दी से बनने वाली मिठाई की रेसिपी लेके आई हूँ। बग़ैर चूल्हा जलाए हम बर्फ़ी बना के तैयार करेंगे और वो भी इतनी मज़ेदार। अगर आपके पास टाइम कम हो और मेहमान आए हुए और समझ ना आ रहा हो कि मीठे में क्या बनाया जाए, और गुलाब जामुन, खीर और नॉर्मली मीठा में सभी हम लोग खाते रहते हैं, तो ये जो मीठा मैं आज बना रही हूँ आप लोगों के लिए, ये रेसिपी बहुत ही डिफरेंट है और इसका टेस्ट भी बहुत ही यूनिक सा है। तो आपने ये रेसिपी लाजमी ट्राई करनी है और अपना फ़ीडबैक फिर मुझे देना है कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो आइए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। तो यहाँ देखिए बस इन चीज़ों की नीड है। यहाँ पे मैंने देखिए पिस्ते लिए थे, उनको कट करके रख लिया था, ये डेकोरेशन के लिए है। चीनी है ये मेरे पास एक चम्मच पिसी हुई चीनी है और ये दो चम्मच मैंने नारियल लिया है पिसा हुआ और ये दूध है मलाई के साथ। और यहाँ मैंने एक कप लिया है सूखा दूध। तो बस इन सब चीज़ों से हम अपनी बर्फ़ी बना के तैयार करेंगे। तो देखिए सबसे पहले मैंने एक कटोरा ले लिया था, उसमें क्या करना है, एक चम्मच नाप के मैं आपको दिखा रही हूँ, भर के ये एक चम्मच चीनी का पाउडर लिया है मैंने। अगर आप चीनी नहीं डालना चाह रहे तो आप क्या कर सकते हैं, इसमें शहद भी ऐड कर सकते हैं, या तो अगर आप नेचुरल मीठे की तरफ जाना चाहते हैं तो जो खजूर होते हैं ना, खजूर को भी आप बिल्कुल बारीक बारीक कट करके वो भी ना स्वीटनेस के लिए आप डाल सकते हैं। तो चीनी डालने के बाद यहाँ देखिए खोपरा भी मैंने डाल दिया था और अब यहाँ पे मैं ऐड करूँगी दूध। तो यहाँ पे मैंने नीम गर्म दूध लिया है और दूध देखिए ये मलाई वाला दूध है। तो बस हमने दो चम्मच ये दूध ऐड करना है चीनी और खोपरे में और इसको अच्छी तरीके से मिक्स करके आप 10 मिनट के लिए छोड़ दें ताकि जो हमारा खोपरा है वो अच्छे तरीके से दूध में दूध उस सोक कर ले खोपरा ना। तो ये देखिए बस मैं इसको 10 मिनट बाद आपको दिखाती हूँ, ये अच्छे तरीके से सोक भी हो गया होगा और ये सॉफ्ट भी हो जाएगा ना। तो इसे हमने देख लिए 10 मिनट तक ले लिए छोड़ दिया था मैंने और ये देखिए ये अच्छे तरीके से सॉफ्ट हो गया है, ये फूल भी गया था ना खोपरा सॉफ्ट होने के बाद। तो अब हमने क्या करना है, अब हमने इसमें ऐड करना है बस ये जो सूखा दूध है ना, milk powder, हमने ये ऐड करना है। ये मैंने एक कप लिया था, ठीक है। ये ऐड करने के बाद अब हमने क्या करना है, इसको अच्छे तरीके से मिक्स करना है, हमने एक डो बनानी है। तो इससे क्या होगा, अच्छा देखिए और किसी चीज़ की हमें नीड नहीं है, सिर्फ दो चम्मच जो मैंने दूध के ऐड किए हैं उसी से हमारी ये डो बनती चली जाएगी। तो ये देखिए जैसे जैसे मैं इसे मिक्स करती जा रही हूँ ना, तो ये अच्छे से कंबाइन होती जाएगी। और दूध जो था वो मैंने मलाई वाला लिया था ना, तो उसमें ऑलरेडी चिकनाई थी, तो इसलिए ये अच्छी तरीके से बाइंड होना शुरू हो गई है। ये देखिए बस हम इसको अच्छी तरीके से मिक्स करते जाएंगे और इसको हम एक डो की शेप में दे देंगे।
आज जो मैं आपके लिए milk barfi की रेसिपी लेके आई हूँ, इसे हम बग़ैर चूल्हा जलाए बहुत ही जल्दी से बना लेंगे। वैसे भी आपको पता है कराची में गैस का बहुत इशू है, गैस आती ही नहीं है। तो आप मुझे कमेंट में लाजमी बताइएगा कि आपके एरियाज़ में गैस का ऐसे ही इशू है। तो यहाँ देखिए बॉल मेरी अच्छे से बन गई थी, डो देखिए कंबाइन हो गई थी सारा पाउडर और डो अल्हम्दुलिल्लाह बन गई थी। बस इसको हमने अच्छे तरीके से नीट करना है ताकि जो हमारी बर्फ़ी बन के तैयार हो वो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और स्मूथ बन के तैयार हो। तो बस हमें इसे बनाने में दो से तीन मिनट लगेंगे इसको अच्छे तरीके से ना डो को गूंदने में। और उसके बाद हम क्या करेंगे, बस हमारी डो इंशाल्लाह बन के तैयार हो गई है। इसको अच्छे तरीके से नीट करने के बाद अब हमने क्या करना है, अब हमने किसी भी प्लेट, कोई भी प्लेट या जिसमें आप अपनी बर्फ़ी रखना चाहते हैं वो चीज़ ले लें आप, कोई ट्रे वगैरह। मैंने यहाँ पे प्लेट ली थी, इस पे मैंने हल्का सा घी लगा दिया था ना। घी को लगाने के बाद हमने क्या किया है, अपनी डो उठाई है और उठाने के बाद इसको हमने हाथों से ही शेप देनी है। आप चाहें आप इसके बॉल्स बना लें, आप चाहें इसे हलवे की तरह तिकोन शेप में कट कर लें। आ, मैं यहाँ पे जो है इसे मिल्क बार की तरह बनाऊंगी, जैसे बाज़ार से मिलती है ना बार वगैरह, उस तरह। तो यहाँ पे देखिए बस मैंने क्या किया था, इसको किसी भी चम्मच या स्पैचुला की मदद से डो को शेप देना है और अच्छे तरीके से हमने इसे शेप देना है। देखिए स्पैचुला की मदद से मैं इसे शेप देती जाऊंगी। आप चाहें आप हाथ की मदद से इसे शेप दे लें, किसी भी शेप में आप इसे बना सकते हैं, कोई इशू नहीं है। जो आपके बच्चों को पसंद हो या बच्चे जिस शेप से अट्रैक्ट हों आप वो वाला इसे शेप दे सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए अल्हम्दुलिल्लाह बर्फ़ी जो थी हमारी ऑलमोस्ट बन के रेडी थी, जस्ट हमने इसको डेकोरेट करना है और हमारी बर्फ़ी बन के तैयार है। तो यहाँ देखिए मैंने इसे अच्छे तरीके से शेप दे दिया था और बस इसे इस तरीके से प्रेस करते जाएंगे। जितनी मोटी आपको और जितनी थिन ये रखनी है आप उसी हिसाब से इसको प्रेस करते जाइएगा। तो अब मैं क्या करूँगी, अब मैं इसके कॉर्नर्स को क्लीन करने के लिए तो बस मैंने छुरी की मदद से देखिए इसको अच्छे तरीके से अगेन शेप दे दिया था। तो ये जो है स्क्वायर शेप में आ गई थी, क्योंकि मुझे इसे कट करना है आगे, तो स्क्वायर शेप में मैंने इसे कट कर लिया था। और अगर आपको इस टाइम पीरियड पे मेरी रेसिपी पसंद आ रही हो तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ मेरे रेसिपीज़ को लाजमी शेयर किया करें और मुझे कमेंट लाजमी किया करें, मुझे बहुत हौसला अफजाई मिलती है आपके कमेंट से। तो ये देखिए बस जो पिस्ते मैंने कट करके रखे हुए थे वो मैंने इसके ऊपर डाले हैं। आप चाहें आप इसमें बादाम डाल दें या अगर कोई ड्राई फ्रूट आपके पास ना हो तो आप इसमें पिसा हुआ खोपरा जो हमने बर्फ़ी में यूज़ किया है वो भी आप इसके ऊपर डेकोरेशन के लिए लगा सकते हैं। बस इस तरीके से पिस्ते डाले हैं और इसको हमने स्पैचुला की मदद से अगेन प्रेस किया है ताकि जो पिस्ते हैं वो अच्छे तरीके से सेट हो जाएं हमारी बर्फ़ी के अंदर।
तो मैं बात कर रही थी, बच्चों को मीठा बहुत पसंद होता है और बाज़ार का मीठा हमें नहीं पता होता, बच्चे टॉफ़ीज़ खा रहे होते हैं, कैंडीज़, चॉकलेट्स खा रहे होते हैं, तो वो हमें नहीं पता होता कि किस तरह बनी हुई होती हैं। तो अगर आप इस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट वे में बच्चों को घर में बना के देंगी तो बच्चों की हेल्थ के लिए इतना नुकसानदेह नहीं होगी वो चीज़, और हाइजीन तरीके से भी वो चीज़ बनाएंगी आप, तो आप बिल्कुल सेटिस्फाई रहेंगी कि आपने ख़ुद अपने हाथों से हाइजीन तरीके से बच्चों को बना के दी है। और बच्चों को लंच बॉक्स में बच्चे जाते हैं, ज़ाहिर सी बात है स्कूल, तो अलग-अलग वे में मदर्स परेशान हो रही होती हैं कि लंच में डेली डेली क्या दिया जाए। तो अगर आप ऐसे आइटम्स बना के रखेंगे ना तो बच्चे वो बहुत शौक़ से स्कूल्स में भी अपने लेके जाएंगे और वो टिफ़िन इंशाल्लाह लंच बॉक्स अपना पूरा ख़त्म करके ही आएंगे। तो यहाँ देखिए, अगर आपके पास चांदी का वर्क हो तो आप उसे लगा दीजिएगा, अदरवाइज़ आप इसे स्किप कर दीजिएगा, कोई मसले वाली बात नहीं है। बस इससे क्या होता है, इससे थोड़ी सी जो हमारी बर्फ़ी है ना वो बहुत ज़्यादा प्रेजेंटेबल लगेगी और लगेगी बिल्कुल हमने बाज़ार से इसे मंगाई है। तो यहाँ देखिए मैंने बर्फ़ी को 10 मिनट फ्रिज में रखा है और उसके बाद मैंने क्या किया था, इसको मैंने कट कर लिया था बार की शेप में, जैसे चॉकलेट्स हमें बाहर से मिलती हैं ना बाज़ार से, वैसे ही। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी मिनटों में यूनिक सा मीठा बनके तैयार है, मिल्क की बर्फ़ी बनके तैयार है या मिल्क बार बनके तैयार है। ये आपको देखने में जितनी मज़ेदार लग रही है माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, ये खाने में भी उतनी ही मज़ेदार थी और इसका टेस्ट बहुत ही यूनिक टेस्ट था। और ये देखिए आप, हमने इसे कितने कम ख़र्चे में कम वक्त में घर में बना के तैयार कर लिया है। अगर आपके घर में दावत हो, अर्जेंट जल्दी से मेहमान आ जाएं और आपको कुछ समझ ना आए कि क्या बनाना है, तो कुछ डिफरेंट आपने ट्राई करना हो तो आपने ये रेसिपी लाजमी ट्राई करनी है। और ये देखिए, अब मैं आपको इसे तोड़ के भी दिखा रही हूँ, ये कितनी सॉफ्ट और स्मूथ है कि ये हर कोई इजीली खा सकता है। घर में बड़े होते हैं बुज़ुर्ग जिनके दांतों का इशू होता है या दांत नहीं होते, खा नहीं पाते, तो वो भी इसे बहुत ही ईज़िली खा सकते हैं। ये बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाली हमारी बर्फ़ी बन के तैयार हुई है। तो मैं आपसे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलूँगी, जब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।